तो लास्ट टाइम हमने हाउ टू इंसर्ट टेबल पढ़े थे। अगर अभी हम दूसरा टॉपिक पढ़ेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाएँगे। ये भी क्या है, एक टेबल का यानी क्या है, प्रॉपर्टी है। To convert text to tables, तो टेक्स्ट को यानी कैसे टेबल में कन्वर्ट करना है वो सीखेंगे। तो जैसे आप सबको पता है, जैसे फॉर एग्जांपल ये हमारा क्या है, टेक्स्ट एरिया है। तो मान के चलो मैंने यहाँ पे कुछ लिखा है, तो इस जो लिखा हुआ ये पैराग्राफ है उसको अगर हमें टेबल में कन्वर्ट करना है तो वो कैसे कन्वर्ट करना है वो सीखेंगे अभी इसमें। तो इंसर्ट टेबल तो आप लोगों को सीख लिया, होप सो आपको अच्छे से आए होगी। आपको इन सबको यानी क्या करना है, लैब में जाके प्रैक्टिस भी करना है। फिर इसके बाद पहले आपको अच्छे से पढ़ना है, याद रखना है कैसे इंसर्ट करना है, कहाँ पे जाना है, ये सारी चीज़ें, ड्रा कैसे करना है और इंसर्ट कैसे करना है टेबल, ये चीज़ें आपको लास्ट वीडियो में हमने सीखा था। तो चलो हम सीखेंगे अभी इसको। To convert text to table, यानी कन्वर्ट कैसे करना है टेक्स्ट टू टेबल, टेबल से टेक्स्ट से टेबल को कैसे कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपकी यानी वर्क एरिया में क्या आना चाहिए, सॉरी टेक्स्ट एरिया में आपको टेक्स्ट लिखा होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे ए बी सी लिखा हुआ है, मान के चलो ये हमारे क्या है, एक पैराग्राफ लिखा हुआ है। तो इस पैराग्राफ को मुझे क्या करना है, टेबल में कन्वर्ट करना है। जैसे आप सबने देखा होगा कहीं जगह हमें यानी कुछ चीज़ें को यानी हाईलाइट करके एक टेबल फॉर्म में लिख के रखना पड़ता है। तो इन इस उस टाइम यानी आपको ये जो कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल आपको क्या आ जाएंगे, काम में आ जाएंगे। तो चलो हम देखेंगे ये भी क्या है, टेबल का एक फीचर है। To convert text to tables, तो मीन्स यानी टेक्स्ट को टेबल में कैसे कन्वर्ट करना है। सिलेक्ट द टेक्स्ट, सबसे पहले आपको क्या करना है, इस टेक्स्ट को क्या करना है, सिलेक्ट करना है। फिर इसके बाद इंसर्ट टैब में जाना है, select the insert tab, in table group click the table command. फिर से आपको क्या करना है, टेबल कमांड पे क्या करना है, क्लिक करना है, जो यानी कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल करने के लिए। फिर इसके बाद next select the convert text. फिर यहाँ से आपको यानी आ, क्या आ जाएंगे, डिफरेंट ऑप्शंस आ जाएंगे। जैसे लास्ट टाइम मैंने आप लोगों को बताया था इट डिस्प्ले डिफरेंट ऑप्शंस, तो चाहे तो आप वो भी लिख सकते हैं यहाँ पे, it display, it display sorry display different options option, select the convert text to table. फिर आपको डिस्प्ले हो जाएंगे जब आप टेबल कमांड पे आप क्लिक करता है तो आपको डिस्प्ले हो जाएंगे डिफरेंट ऑप्शंस। ये जो options insert table, draw tables and convert text to table, ये भी आ जाएंगे। तो इसमें से आपको क्या करना है, कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल पे को सिलेक्ट करना है। Select convert text to table options, आपको क्या करना है, टेक्स्ट को यानी टेबल में कन्वर्ट करने के लिए आपको क्या करना है, convert text to table option को आपको क्या करना है, क्लिक करना है। फिर इसके बाद डिस्प्ले ए डायलॉग बॉक्स, जब आप इसको क्लिक करता है तो इस, इसको सेलेक्ट करता है तो ये क्या करेंगे, आपको एक बॉक्स यानी क्या करेंगे, प्रोवाइड करेंगे। उस बॉक्स में दो सेक्शंस होंगे, एक में होगी आपकी कोलन और रो का साइज, दूसरा होगी सेपरेट टेक्स्ट। टेक्स्ट को कैसे सेपरेट करना है आपको sections, select the desired options, उसमें से आपको क्या करना है, अपनी ऑप्शंस को यानी क्या करना है, सेलेक्ट करना है। क्लिक ओके, फिर इसके बाद ओके पे क्लिक करना है। The text will convert to table, फिर इसके बाद जो आपकी इस लिखा हुआ टेक्स्ट यानी क्या हो जाएँगे, टेबल में इंसर्ट हो जाएँगे। मगर आपको ये चीज़ याद रखना है, उसमें सेक्शंस, उस सेक्शंस में आपको आ जाएँगे, सेक्शंस में आपको जैसे आपकी कोलन और रो का साइज आपसे पूछा जाएगा, फिर वहाँ से आपको या तो <clears throat> क्या आ जाएँगे उसमें आपको अपनी टेक्स्ट को सेपरेट टेक्स्ट एट यानी टेक्स्ट को यानी कैसे सेपरेट करना है, पैराग्राफ में करना है या आपको यानी टैब रखना है या अदर रखना है, ये सारी चीज़ें आपसे पूछा जाएगा। तो आपको यानी उसमें से क्या करना है, जो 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 आपको अच्छा लगेंगे उसको यानी आप आपको क्या करेंगे, आप सेलेक्ट करेंगे। Select the desired options, desired options उसमें पैराग्राफ आ जाएँगे। आपको अपने टेबल को पैराग्राफ में रखना है या टैब में रखना है, या टैब मीन्स जो बड़े बड़े स्पेस में रखना है या आपको अदर्स में रखना है, आप वो सारी चीज़ें आप वहाँ से क्या कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं उस ऑप्शंस में से। तो अभी मैं इसको आपको इसका स्क्रीनशॉट भी इस वीडियो में देखेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाएँगे। तो होप सो आप सबको अच्छे से समझ में आ गई होगी ये चीज़ें। अगर नहीं आया है तो आप लोग मुझे क्लास में पूछ सकते हैं और आप लोग बिना हिचक पूछ सकते हैं और लिखो इसको अच्छे से कॉपी पे नोट रखो। अगर हम इसको क्लास में फिर से रिपीट करेंगे और साथ ही साथ में हम लैब में भी रिपीट करेंगे ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाएँगे ये सारी चीज़ें। तो होप सो आप सबको अच्छे से समझ में आ गई होगी। Thank you for watching, see you next video, see you very soon.